Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज का जो हमारा वीडियो है, ये वीडियो उन बच्चों के लिए है जो बच्चे राजस्थान PTET 2 इयर्स की काउंसलिंग करवा रहे हैं। गाइस, आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, राजस्थान PTET 2 इयर्स वालों की दूसरी लिस्ट जो है वो जारी कर दी गई है और Upward Movement का रिजल्ट भी जारी कर दिया गया है। क्या और भी लिस्ट आएंगी, रिपोर्टिंग कैसे करनी, सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही में आपके बेल आइकन होगा उसको भी दबा लें। इससे आने सारी नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा आप लोग। सो गाइस, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि मैं पीटीटी की ऑफिशियल साइट पर हूं, तो सिंपली आपको यहां पर क्लिक कर देना है, click here for BEd 2 year course पर क्लिक करने के बाद एक पेज ओपन हो जाता है। पेज ओपन होने के बाद आप लोग देख सकते हैं कि आप लोगों की दूसरी लिस्ट जो है वो जारी कर दी गई है। 2 इयर्स वालों की दूसरी लिस्ट जारी कर दी गई है। तो सिंपली आपको प्रिंट अलॉटमेंट लेटर पर क्लिक करना होगा। प्रिंट अलॉटमेंट लेटर पर क्लिक करने के बाद जो भी ऑप्शन आपके पास आते हैं और सारी चीज़ें आपको भरनी पड़ेंगी। तो प्रिंट अलॉटमेंट लेटर पर क्लिक करने के बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर आपको अपना रोल नंबर, यहाँ पर अपना counselling ID, date of birth और पेमेंट ऑप्शन यहाँ पर क्लिक कर देना, फिर लॉगिन कर देना है। लॉगिन करने के बाद आपको पता चल जाएगा कि आप लोग आपको कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है। PTET 2 इयर्स वालों की दूसरी लिस्ट तो जारी कर दी गई है और Upward Movement का रिजल्ट भी जारी कर दिया गया है। तो अगर आपने चेक नहीं किया तो जल्दी से चेक कर लीजिए, ऑप्शन दे दिया गया है। प्रिंट अलॉटमेंट लेटर पर आपको क्लिक करना होगा, तो वहां पर आपको counselling ID, roll number, date of birth और पेमेंट ऑप्शन। तो पेमेंट आपने कैसे किया था, फिर इसके बाद आपको लॉगिन कर देना है। लॉगिन कर देने के बाद आपको पता चल जाएगा कि आपको कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ। इससे पहले जो कॉलेज आपको अलॉट हुआ था और दूसरा कॉलेज आपको अलॉट हो जाता है, आपके मन का कॉलेज, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। दूसरा कॉलेज अलॉट होने के बाद डॉक्यूमेंट आपको सबमिट नहीं करने हैं, डॉक्यूमेंट ऑटोमेटिक अपने आप भेज दिए जाएंगे। और जिन बच्चों की दूसरी लिस्ट जारी की गई है उनको मैं बता देना चाहता हूं, अब आपको देखिए डॉक्यूमेंट सबमिट करने होंगे, ठीक है। डॉक्यूमेंट सबमिट करने के बाद आपको प्रिंट अलॉटमेंट लेटर निकालना होगा। प्रिंट अलॉटमेंट लेटर निकालने के बाद आपको कॉलेज जाना होगा। कॉलेज जाने के बाद आपको फीस जमा करनी होगी, जो बाईस हज़ार रुपये फीस है वो जमा करनी पड़ेगी, ठीक है। बाईस हज़ार रुपये फीस जमा करने के बाद लास्ट ईयर की मार्कशीट हो गई आपकी। अपने मैंने पिछले वीडियो में मैंने आपको सारी चीज़ें बताई थी कि क्या क्या लेकर आपको कॉलेज में जाना है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट और इनकम सर्टिफिकेट। देखिए इनकम सर्टिफिकेट का क्या काम होता है, मैंने आपको बताया कि जो आपकी बाईस हज़ार रुपये फीस और काउंसलिंग जो फीस होती है आपकी लगभग सत्ताईस हज़ार रुपये, वो आपकी स्कॉलरशिप के माध्यम से आ जाते हैं। इसलिए इनकम सर्टिफिकेट एक साल से ज़्यादा पुराना होना नहीं चाहिए। इनकम सर्टिफिकेट आपका एक साल से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए, मैं बार बार बोल रहा हूँ। और कास्ट सर्टिफिकेट वो भी एक साल से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। डोमिसाइल सर्टिफिकेट कितना भी पुराना हो वो चल जाएगा, ठीक है। तो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है। आपकी दूसरी लिस्ट जो है वो जारी कर दी गई और Upward Movement का रिजल्ट भी जारी कर दिया गया है।
अब हम बात करेंगे क्या आप लोगों की एक और लिस्ट आएगी। मेरे हिसाब से आप लोगों की एक और लिस्ट आ जानी चाहिए। तो किन बच्चों का लिस्ट में नाम है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और अपना स्कोर जरूर शेयर करें ताकि हमको पता चल सके कि कितने नंबर वालों का लिस्ट में बच्चों का नाम है, हमको ये पता चल सके। तो जिन बच्चों का लिस्ट में नाम है उन सभी बच्चों को ढेर सारी बधाई, और जिन बच्चों का लिस्ट में नाम नहीं है उनको भी तो थोड़ा सा इंतजार करना होगा, क्योंकि जैसे ही अगली लिस्ट आती है तो मैं आपको अपने वीडियो के माध्यम से सूचित कर दूंगा। तो छोटा सा वीडियो था आप लोगों के लिए, वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही में आपके बेल आइकॉन होगा उसको भी दबा लें, इससे आने वाली नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।